आपने चौथे राउन के बाद कहा कि 270 हो चुके हैं आपके, तो अब अगले तीन राउन में सिर्फ दो सीट के लिए आप लड़ रहे हैं। दिखे आप एक पत्रकार दुरुष्टी से देख रही हैं। मैं ऐसा मानता हूं कि चुनाओ का और चुनाओ के परिणाओं का दो दुरुष्टी से बहुत महत्व हैं। जो भी सरकार चुन कराएं, उसको देश के हर हिस्से से समर्थन प्राप्त हो। और सरकार स्थीर और पून बहुमत की हो। क्योंकि सरकार अंततों गत्वा संकल पत्र या घोशना पत्र के आधार पर चुन कराती हैं। तो पॉलिटिकल पार्टी जो चुनाओं में जा रही है या पॉलिटिकल पार्टी का ग्रूप जो चुनाओं में जा रहा है। उसका घोशना पत्र पर ज्यादा से ज्यादा कॉन्सिट्रेंसी से जन समर्थन किसी भी सरकार को काम करने का विश्वास देता है। और स्थिर्टा नकिवल देश दुनिया भर में हमारे देश की 130 करोड की जनता की जो इच्छा है इसकी व्याख्या करती है तो मैं मानता हूं हमारे 400 पार के नारे को विपक्स ने हमेशा की तरह एक सौर्ट साइट उनकी जो बहुत कम दूर की द्रश्टी होती है इससे देखकर इसको पुलिटिसाइज करने का प्रयास किया है मगर मैं निश्चीत रूप से मानता हूं स्थीर सरकारे देश को ताकत देती है स्थीर सरकारे नेनायक कदम उठाने में सहायक होती है स्थीर सरकारे करीबों को कल्रयान करने में सहायक होती है स्थीर सरकारे अतंकवाज, नकसलवाज जैसे इंटरनल सिक्यूरिटी के खत्रों को कुचल देने के लिए मदद रूप होती है और स्थीर सरकारे देश के एजंडे को और देश की स्थिति को दुनिया में बदलने भी बहुत साहय खोती है जो चार सो पार का जो नारा था उसको आप मिसिंटरप्रेट केजिए कुछ भी कहिए पर ओपोजिशन ने तो का था कि आप रेजरवेशन हटाने के लिए कर रहे हैं आप मुसल्मानों के हग को चैनने के बात कर रहे हैं, उनका जो रेजावेशन है, उसे हटाने के लिए कर रहे है ये बात ग्राउंड लेबल तक जा चुकी थी, तो चोते राउंड तक आप क्या कहेंगे कि अगर आप कह रहे हैं निरनायक जो कदम है उसके लिए था not for taking out reservation देखे इसमें मैं आपको इतना ही बता सकता हूँ कि जब विपक्स इतनी ओची राधनिती करता है तो हम तो receiving end पड़ें मगर हमने देश की जनता के सामने बहुत अच्छे तरीके से कि अगर हमारा अरक्षन हटा ना होता तो दस साल से हमारे पास बहुमत था इस देश की जनता नहीं दिया था हमने तो वह नहीं किया और जहां तक मुसलमानों के आरक्षन का सवाल है मैं आज भी फम हूँ कि धर्म के आधार पर इस देश में आरक्षन नहीं होना चाहिए इसमविदान की स्कीम नहीं है, इसमविदान इससे सहमत नहीं है और भारतिय जनता पार्टी धर्म के अधार पर आरक्षन नहीं होने हैं आपने कहा कि 400 का जो टार्गेट था वो आतंक और नकसलवा जैसे को कुचलने के लिए एसे रीजन्स के लिए था लेकिन हिमंता जी ने कहा कि 400 पार का नारा जो है मतुरा में कृष्ण जनभूमी, काशी में ज्यानवापी हटाकर विश्वनात मंदिर और पीयो के को पूर्ण तरह भारत के साथ जोडने के लिए इसलिए 400 का नारा देखे पीयो को पाक उक्यूपई कस्मीर का जहां तक सवाल है एकिवल भारती जनता पाटी नहीं देश की संसत का कमिट्मेंट है कि पाक उक्यूपई कस्मीर भारत का हिस्सा है और इस पर हमारा अतिकार है इसको कोई जुखला नहीं सकता या आज जो फारुक अब्दुला जी और कॉंग्रेस के नेता कह रहे हैं कि पाकिस्तान के पास एटम बम है तो उनको सन्मान करिए पाक उक्क्यूपाई कस्मिल का डिमांड न करिए मैं उनको पूछना चाहता हूं कि 130 करोड की आबादी वाला जनसंख्या वाला एक्टोमिक पावर भारत इमहान देश क्या किसी से डर कर अपने अधिकार जाने देगा किस प्रकार की सोच है और रहूल बाबा ने देश की जनता के सामने एक्स्प्लेंड करना चाहिए इनके एलाइंज के नेता और इनकी पार्टी के के नेता क्या कहना चाहते हैं पाकिस्तान का सन्मान करो मच्लब क्या पाक-ख्यूपई कष्मीर जाने दे ओ कभी नहीं हो सकता कि मैं पूनत आया इस बात पर भारतीय जनतापाटी का मत रखने रखता हूं कि भारतीय जनतापाटी मानती है कि पाक अक्क्यूपई कस्मिर हमारा है और हमें ही मिलना चाहिए और वो नहीं आता है तब तक हम सब का दाई तो अतुड है पर कोई प्रोएक्टिव कदम आज तक लिया नहीं है आपके इंटर्वी में बता कर प्रोएक्टिव कदम नहीं उठाए जाते उचीत समझ पर देश की और दुनिया की सीती देखकर मगर यह हमने हमारे एक लक्स तरह किया पर पहली बार आजादी के नारे लग रहे हैं वहाँ पर भारी तादात में पाकिस्तान फॉज भेज रही है वहाँ पर जो अप्राइजिंग है उसे कुचलने के लिए और भारत की तरफ से कोई मतब चाहे सरकार हो या फिर कश्मीरी लीडर्स हैं वो कुछ नहीं कहते हैं लेखे वहां के डिस्पूट्स के आधार पर पाक उक्यूपाई कस्मीर का हम जतना नहीं चाहते हैं वहां मिसमेनजमेंट है बैट गवर्नन से वह उनका विशह है परन्तु पाक उक्यूपाई कस्मीर हमारा है क्योंकि पूरे कस्मीर का मर्जर भारतिय संग के साथ हुआ है वो अधिकार को कैसे लेना वो भारत का सवाल है वहां के मिस मेनेजमेंट का सवाल नहीं है और हिमंता जी ने जो कहा था कि ज्यानवापी की जगह विश्वनात मंदेर और कृष्ण जन्भूबी ये भी 400 का नंबर जो है टार्गेट उसके लिए दिखे वो दोनों के सुप्री एक डिस्पूट को सीज करकर सुनवाई कर रहा है मैं नहीं मांनता किसे ने इसमें दखल करनी चाहिए नहीं मिला आप तक अपिरामन्दीर हमारे लिए पोलिटिकल फाइदे नुक्सान का प्रस्तन ही नहीं नहीं था सुरुवात से देश के करोड़ों लोगों की विश्वास का सवाल था, आस्ता का सवाल था, और करोड़ों लोगों की सुरद्धा का सवाल था. पर जब आपके नहीं, जब भी BJP के जो कैंडिडेट्स हैं, उनके जो कैंपेंज होते हैं, तो नारे तो लगते हैं, जो राम मंदिर लेके आया, हम उने लेके आएंगे. दिखें, वो नारे जनता लगा रहे हैं, ज्यादा तर, आप इनने दिखाओगा, मंच पर से नहीं लगते हैं, जनता में से लगते हैं, तो जनता के नारे कोई पुलिटिकल पार्टी, लीडर या तो आप भी नहीं तै कर सकती, वो तो जनता ही लगाएगी, दिसमें डेमोक्र प्राण प्रतिष्टा का कारेक्रम का बहिस्कार किया, और मेरा पर्ष्ट आरोप है, जिसका जवाब उन लोग देते नहीं, कि इनोंने अपनी माइनोरिटी वोर्ट बेंक के डर से वहाँ जाना, मुनासिब नहीं समझा, उनकी पार्टी के कुछ लोग आपके पार्टी में आये थे, क्योंकि वो मंदिर गए थे और उन्हें निशकासित किया गया, या फिर उन पे डिसिप्लिनरी एक्षन की नौटिस दिये गए, वो हमारी पार्टी में आये, मगर मेरा एक ही मुद्दा है, कि ईद के दिन, आप आपको मुस्लिम भाईयों के साथ इद मनाने में कोई जिजग नहीं है, आप मुस्लिम नहीं हो तो भी, मगर हिंदू होते हुए, राम मंदिर की प्रान प्रतिष्टा में नहीं जाते है, क्योंकि मुस्लिम वोट बेंक आपको आपसे नाराज हो जाएगी, किस तर की तक नारेटिव जो था, वो मच्छी, मटन, मुस्लिम, मंगल सूतर पे था, और अब जाके महिला पर है, कि 2024 की जो इलेक्शन की जो चाबी है, वो महिला वोटर के पास है, एक ये सारे नारेटिव आप लोग बनाते हैं, आप लोग तोड़ते हैं, आप लोग घड़ते हैं, भारतिय जनता पार्टी का और NDA का एजेंडा बहुत सुपष्ट है, दस साल में मोदी जी ने गरीब कल्यान के लिए ठेर सारे काम करी हैं, दस साल में देश के चहु मुकी विकास के लिए हमने बहुत काम की हैं, दस साल में देश सुरक्सित हुआ हैं, दस साल में देश समर और यही हमारे election का agenda है कि भारत का गवरव पुरी दुनिया में बढ़ा है और वो मोदी जी के efforts के कारण, उनकी समता के कारण, उनकी समवेधन सिलता के कारण और agenda को नीचे तक पहुचाने के इनके सभाव के कारण हुआ है पर यह सिर्फ narrative की बात नहीं है जो first three, two, three rounds की बात है वहाँ पर महिला voters जो हैं बहुत से लोग कह रहे हैं कि महिला voters जो हैं वो अपने पुरुष voters के संख्या में ज्यादा आए हैं और फिर जो पहले जो करते थे जो पुरुष family के किसी सदस्य ने कह दिया कि यहाँ vote डालना ह उस हिसाब से नहीं कर रहे हैं उनका अपना मन है तो अगर ऐसा है तो अच्छी ही बात है देश की माता हो बेनों ने अपनी इच्छा के अनुशार वोट देना ही चाहिए क्या आपके कोई ऐसे policies हैं कि लाभारती जो है वो महिलाएं हैं इसलिए लाभारती छोड़िये ना स्मीता जी आद तो आप मुझे बैठ कर सवाल कर रहे हैं कल हो सकता है आप संसद में बैठ कर सरकार को सवाल पुछे या विपक्स को सवाल पुछे क्योंकि 33% reservation इतने सालों से और किसी नहीं किया नहीं पार्लामेंट आई तो मोधी जीने सबसे पहला बील लाना कौन सा उचित समझा तो 33% आरक्षन विधान सभाव में और लोग सभा में लाना मोधी जी इतना बड़ा अधिकार मोधी जीने इतने सालों के बाद देने का काम पर हम ये interview बंगाल में कर रहे हैं यहीं पर संदेश खाली का इंसिडेंट हुआ था और यहां पर मुख्यमंत्री जो हैं वो महिला हैं उन्होंने कहा कि जो संदेश खाली का इंसिडेंट था वो बीजेपी का शडियंतर था उनसे रचा गया ये खेल था देखे मैं कई बार बता चुका हूँ, ममता बेनर जी जी ने अपनी कारियसली डेवलप की है, पहले अत्याचार कराई है, जब अत्याचार करिये और होने दीजिये, और अत्याचार से जब लोग परेसान हो जाते हैं, उसको उजागर करते हैं, सारवजनिक करते हैं, तो वो के लिए फिर सत्याचार करें संदेश काली इसका क्लासिक एक्जाम्पल है एक महिला मुख्यमंत्री के नाक के नीचे धर्म के अधार पर धेड़ सारे महिलाओं के साथ दुसकर्म होता है और वो चुप पैठी है हाइकोर्ट को इंटर्विन करना पड़ता है दोस्यों को पकड़ने के लिए उसके बाद भी जान ठीक से नहीं होती है तो सिबी आई को हाइकोर्ट देती है उनको सर मानी चे विपक्ष कहता है कि जहां आप संदेश खाली का इंसिडेंट उठाते हैं आपका ही जो अलाइंस क से ही आती है सरकार किसकी है कॉंग्रेस की मेरा बहुत पस्ट मत है कि कॉंग्रेस के डेपीटी सियम वोकलीगा जाती से आते हैं वोड़त का इंक को रहा ही लगा है और अपनी वोकलीगा वोट बेंक को प्रोटेक करने के लिए उनको जाने दिया है जिम्मेदारी अगर किसी की है तो उनकी है जैसे इगटना बाराई मेरी पार्टी के और से मैंने ही स्पष्ट किया था बले हमारे अलाई हो कठोर से कठोर कदम उठाना चाहिए या तो वो सिभी आई को देने बंगाल में जो election related हिंसा होती है उसके बारे में आप कुछ बताएंगे हमें दिखे बड़ा दुर्भाग्य पोह है एक जमाने में यूपी बिहार में रेगिंग होती थी चुनाव आयोग प्रिवेल कर गया रेकिंग समाप्त हो गए तिरे दिरे चुनावी कल्चर भी बढ़ला एक जमाने में अतंकवादी कस्मिर के अंदर वोटिंग ही नहीं होने देते थे दो दिन पहले वहाँ पर भी 35 प्रसत वाटिंग होई एक रेकोड है मतलब अतंकवाद जब से शुरू हुआ तब से अब तक का रेकोड है परन्तु बंगाल एक देश का एक इसा ऐसा रह गया है और इसके लिए जिम्मेदार टीमसी सरकार है जहां चुनाव के बाद भी हिंसा थमने का नाम नहीं रहती है घत विधान सभा चुनाव के बाद दस दिन में 53 लोग मरे चुनाव की बाद चुनावी हिंसा छोड़ दीजे पर यहां हाईकोड ने ओर करना पड़ेगा आप वाट्सेप पर परचा डाल दें जब पार्टी क एक्सपांशन की एक्सरसाइज चलती है नीचे कोई दूसरी पार्टी के कारेकरता बनते हैं तो उनको लटका दिया जाता है कोई टीमसी छोड़कर यहां आएगा तो उसको फासी चड़ा देते हैं और कहते हैं आत्मत्या कर दी मैंने ऐसा दुरूश्य कहीं नहीं देखा एक जमाने में केरल में भी हिंसा होती थी परहनतु केरल की हिंसा मारपिट वाली होती थी तो गरीब लोगों को आप फासी पर लटका दोगे जिन्दा जला दोगे कई सारी ऐसी गटना हैं मैं तो आपकी चैनल से दर्ख्वास करूँगा कैके ऐसे द्रस से ढून लीजे फासी जटने वाले और जिन्दा जलने वाला एक आदमी अपना वीडियो करकर अपिल करता है मैं तो जल अब जलकर मरने वाला हूं आप इस सासन को बदली है पर इलेक्शन कमिशन ने साथ फे और लॉट करते साथ के जीटने के बाद मंता जिन्दा मोड़ी में तो वेक्वीं आयजके वाले चौकर मानता हूं जलने कबदीचन कमीशन सुॉख्वेस्यशा कि चिंता करू आफं़ के बाद उनकी बंसफीटिटिस्ट डिवें जब तक लिजूएड है इसके चिंदा करें ममता बैनर जी जो हैं वो हर एक राली में कहती हैं कि सी ए का फॉर्म मत साइन कीजिए आपको नागरिक्ता नहीं मिलेगी और आप कहते हैं कि डरना नहीं चाहिए सत्ति देखिया आज ही आज ही मैं आपको एडवांस में समाचार दे जाओं दिल्ली में प्रथम 300 लोगों को नागरिक्ता मिलने जा रहे हैं कि यह देश का कानून है स्मिता जी और इसको इस तरह से जुठलाय नहीं जा सकता जो हिंदू सी बहुत जहिन क्रिश्चन भारत पाकिस्तान अरे पाकिस्तान बंगलादेस औ सारे लोग 2014 के पहले जो सरनार्थी बनकर आए उनका अतिकार है डोकुमेंट हो नहों उनको नागरिक्ता मिलेगी आपने कहा कि अगर बंगाल में बीजेपी को तीस से ज्यादा सीट मिलते तो ममता बैनर जी की सरकार नहीं रहीगी ऐसे कैसे उनकी खूद की सरकार में उनकी कारे पद्दती और भतीजे को तवज्जू देने के काएं धेर सारा असंतोस हम देख रहे हैं और जनता का जनादेश अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण चीज होती है एक बार जनता का जनादेश कंप्लिटली इनके खिलाप जाएगा बंगाल के अंदर निच्छी जितेंगे और निच्छी तुप से बंगाल के जनता इस वर बहुमत सी नरेंदर बोदीजी को देने जा रहे हैं क्या यही कारण है कि ममता मैनर जी जो है वो इंडिया अलाइंस पार्टनर्स के राजों में जाके प्रचार बिलकुल नहीं कर रही है हालां कि इंडिया नाम ह नहीं शायद उन्होंने दिया था वो एटलीस्ट वो क्लेम करती है पर उन्होंने कोई प्रचार नहीं किया वो सिंगल फोकस इसी राजमें रुकी हुई है साइद उनका प्रचार का बाकी राजम में डिमांड भी नहीं होगा और उनको लगता है कि यहाँ अपना घड़ बचाना बहुत जरूए है दोनों चीज़े हैं उरिसा में भी नहीं गई है उनका संबन जो है नवीन बाबु के साथ थोड़ा सा खटा मीटा रहा है इन दे पास्ट उदीशा आप जा रहे हैं वहां का आप बताईए कि वहां चल क्या राता क्योंकि नवीन बाबु जो है वो अपना प्रिवियस रेकॉर्ड तोड़ना च करना चाहिए कि और इसाब देश के बाकी हिस्सों की कंपेरिजन में इतना विक्सित नहीं हुआ जिसने आप बाकी के स्थीर सरकारों वाले राज्यों का विकास हुआ है चाहे गुजरात हो महराष्ट हो मध्यपदेश हो 36 गड़ हो उत्यपदेश हो हिमाचल हो वहां इतना विकास नहीं हुआ है पर 15 साल तो स्थिर सरकार थी वाँ पर फिर भी नहीं हुआ है इसलिए जनता बदलाव चाहती एक दूसरा मैं मानता हूं कि औरी सके प्राइड का मुद्दा भी बहुत महत्पुन हुआ है लोगों को कहीं न कहीं लगता है कि नविन बाबु के पीछे से सरकार कोई और चला रहा है ओडिया भासा ओडिया कल्चर और ओडिया साहित और कला इसके प्राइड का इस्यू बहुत बड़ा हुआ है और जीस प्रकार से प्रसासन ने राम जन्बभूमी के प्रान प्रतिष्टा में सरकार का उप्योग करकर लोग उत्सव में लोगों बहुत खफा है नाराज है उडिया प्राइड की बात करें तो वो कहते हैं कि आपकी पार्टी में कोई चेहरा नहीं है जो नवीन पटनाएक के मुकाबले कोई चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट बन सके चले जनता जब मन बनाती है तब चेहरे दिखाई नहीं पड़ते हैं जनता पार्टी से भी कई सारे एक्सप्रियंस लोग हमारे यहां जोइन कर चुके कई साल पहले जोइन कर चुके हैं तो हमारे पास लीडर्शिप क्राइसिस नहीं है बिहार में क्या आपको गटबंदन का नुकसान होगा या फाइदा क्योंकि ए अंटी इंकंबंसी नितिश कुम उसे बिहार में हमारा गट चुनाओ का जो परफर्मस था उसको रिपीट करें इंडिया एलाइंस के पार्टनर्स बिहार में भी प्रचार करेंगे यूपी में भी प्रचार करेंगे तो मैं हिंदी बेल्ट पे आती हूं जो उतर प्रदेश में इंडिया एलाइंस में एक न कि वह कुछ पुलिस को कम्पलेंड करता है तो पुलीस उसका संग्यान देगी उतना ही कि अभी उनको विचार को जिस संग्यान को इसे निपटा रहरा लाने जिजे, काई को अभी सबमें उछाती है, पर वह है और वीस दिन और बाहर है और अगर बहुत है कि इस दिन चल रहा तो मैं तो मानता हूँ कि Supreme Court का सपस्ट रूप से contempt है इनका कहने का मतलब है जो विज़ाई होता है Supreme Court उनको दोसी होने के बावजुद भी जैल नहीं पेती अब जीन जद सावों ने उनको जमनत दी है उनको यह सोचना है कि उनके जज्जमेंट का क्या उपयोग या दुरूपयोग हो रहा है आप उस जज्जमेंट के बारे में क्या कहेंगे इंटेरिम बेल देखे Supreme Court को अधिकार है नियाई की व्याख्या करने का पर पहली बार हो रहा है कि मगर मैं मानता हूँ कि रूटीन और नॉर्मल प्रकार का जुडिसल जज्जमेंट नहीं है काफी लोग देश में मानते हैं कि स्पेश्यल टीटमेंट दिया गया है केजिवाल जी कह रहे हैं कि आप लोगोंने इतने कैमरा लगाये हुए थे कानि अप região अतर हा वोसं देख रहे थे कि एल कि लिए ठूटें है कि इसय lotta नहीं और वह केजिवाल जी कहऊं तूटेंग है कि में और सिकमेमा इंधेंट तीषार clone के पास है हमारे पास नहीं है कि को क्रावकि सर्कार क अप किजभाल जी के हाथ मैं गूमं पर वो मतलब दिन में कम से कम तीन बयान आते हैं केजरिवाल जी से और उन्होंने इंडिया अलायंस का नारेटिव कबजा कर गया क्योंकि वो कहते हैं पहले कि प्रधानमंत्री फुल टर्म नहीं रहेंगे तो मोदी की गैरंटी मोदी की गैरंटी नहीं वो अमिर्शाजी की बन जाएगी क्योंकि कमान आप संभालेंगे आप इतने सिरियसली ले रहें वो सिर्फ बाईस सीटलर है तेसमें इतना सिर्येश्ली मत लीजिए सिर्फ बाईस इवर रहें और वह गैरंटी दे रहेा हैं पूरे देश का में पिजलिखा बिलमाप कर दूंगा अरे बहें मोदिजी ही रहेंगे और केजरिवाल आपके लिए कोई अच्छा समझा नहीं है उन्तीज के बाद भी मोदिजी ही थी अमरे चुनाव भ्याणों का नेता है ब्रुचत है महराश्चा में आपकी पार्टी पर इल्जाम है कि आपने रिजिनल पार्टी को तोड़ा है चाहे NCP मुझे दो बात का जवाब दीजे अगर सरत पवार जी अजित पवार को अपना वारिस बनाते तो पार्टी तूपती क्या और उद्धव जी अपने बेटे की जगे एकनात सिंदे को महत्व देते तो पार्टी तूपती क्या यह उद्धव जी के बेटे प्रेम के कारण और सरत पवार जी के बेटी प्रेम के कारण उनकी खुद की पार्टी या तूटी है खाम-खाम पर इंजम लगा रहे हैं वो ऐसी वियोस्ता चाहते हैं राजा साही जेसी कि बाप के बाद बेटा या बेटी ही उत्रा अधिकारी बने अब है तो लोग तंत्रे इस तेश में तो काफी लोग इसको स्विकार नहीं करते हैं वो अलग हो रहे हैं ये रीजनल पार्टी के साथ होता है ना सभी रीजनल पार्टी में परिवार वार्जों तो सभी जगे जे अलग खे में बनते हैं इसमें असाहाजिक क्या है क्योंकि शारतपवार जी कहते हैं कि अब वक्त आ गया है महराष्टरा में और बाकी राजों में भी जो रिजनल पार्टी सें वो Congress में they should merge with the Congress. तो इसका मतलब सरत पावर जी स्विकार कर चुके हैं कि सुप्रिया जी पार्टी नहीं चला सकती है? पार्टी चलाने के लिए नहीं कहा, उन्होंने कहा कि Congress अब Congress Party को strengthen करने का वक्ता क्या है? भई कोई अपनी पार्टी को आप मृत्यू करकर Congress Party को कब strengthen करेगा? जब अपनी पार्टी चलने की स्थिति में नहीं होती है. तो इतने सालों से क्यूं नहीं किया है? अब सरत पावर जी ने बताईए मुझे. आप guarantees की बात कर रहे थे, आपने Congress की guarantees को Chinese guarantees कहा, पी ओके की तो बात चली रही थी, आप चाइना को भी लेके आ गए conversation में? Chinese guarantee मैंने टिकाव पना के अधर परका है. यह सच नहीं होता है. मैं बताता हूँ, मैं अभी तिलंगणा गाया था. वहां की मैलाय रहा देख रही हैं, कि हमारा 12,000 रुपय कव बाये था. वहां के किसान 2 लाके कर्जमाफिकी रहा देख रहे हैं. वहां की बच्चियां स्कू अब ढूंद रहे हैं राहूल जी को. तो दक्षिन में चुनाव खतम हो गए, राहूल जी अब उतर में आ गए हैं. उतर में आ गए हैं, मगर दक्षिन में था तब भी तो वह जाते थे. तो इसलिए मैं कहता हूँ, यह गैरंटी का कोई मतलब नहीं है. यह चुनाव तक ब कायम हूँ, करनाटक, तेलंगाना, आंद्रप्रदेश, कीरल और तमिलाण, यह पांच राज्ये मिलकर जितनी सीटे हैं, इसमें भारतिय जनता पार्टी सबसे बड़ा दल बनकर बाहर आएगा इस चुनाव में. उतर प्रदेश में अब प्रचार इधस पिक्ट आप, आप आप वहां पर कितनी सीट कहते हैं, आपने आप, हम सीटों में बड़ोतरी करेंगे, कितने, वह अभी कह नहीं सकते, तीन चरण बाकी है, परन्तु लास गर्चुना में हमें 65 सीटे मिली थी, हम इससे और आगे जाएगे, आप राय बरेली में आपने प्रचार किया, वहां पर आपने कहा कि, जो सोनिया गांधी है, उन्होंने अपना MP-led funds जो है, वो सिर्फ माइनॉरिटी अगर किया तो फिर उसमें क्या बुराई है, आपके वाक्य को ही में अलोब्रेट कर, सिर्फ माइनॉरिटी पर आपती है, वाक्य की वोटर आपके नहीं है क्या, टिकन फोर इतना ही छूटा सा सवाल है, वहाँ पर जो आपका कैंडिड़ेट है, उसका स्टेचर गांधी फैमिली के मुकाबले थोड़ा कम नहीं है, कि आप एक किसी और कैंडिड़ेट को वहाँ पर हड़ा कर सकते हैं, नौ साल का था, तब नारे लगाता था, इमर्जन्सी की खिला थोड़ा बड़ा हुआ, हम आसाम के नर्जन्हार के लिए नारे लगाते थे, आसाम की गलिया सुनियें, इंद्रिया गांधी खुनी हैं, स्टेचर देश की जन्ता बनाती हैं, कहीं जन्मलेने से नहीं बनता है स्मिताजी, हम सब सामाने परिवार से जन्मलिये हैं, हमने ज वहां पर प्रियांका गांधी जब कैम्पेइन कर रहे हैं वो भी एमोशनल अपील कर रही है कि जब मैं छोटी थी तब मैं अपने पिताजी को लेके आई थी जब उनका उनकी मृत्यूई थी उनको मारा गया था अपनी दादी का जिक्र किया कि हमारे परिवार ने भी खून बहाया है इस देश के लिए तो हम पे क्या अलजाम लगाते हैं हमको क्या सिखाते हैं देश बक्ती हम नहीं सिखाते हैं उनको सिखाया तो उनको जाता है जो सिख सकते हैं हम क्या सिखाते हैं हमारा कोई ऐसा गुर मुझे कहा जाता है कि मेरा परिवार यहां आता नहीं है राइबरेली में यहां पर तो मैं आती हूँ ग्रहमंद्री को कैसे पता कि मैं यहां आती हूं कि नहीं आती हूं क्योंकि आपने काता है आपके ही लोग बता देते हैं, नहीं वाले ही बता देते हैं, मत बताईए आप अगर उनको आपती है तो मुझे कैसे पता चला हूँ गांधी परिवार जो है वो अमेठी में नहीं लड़ा, ड्राइबरेली में लड़ा है, इसे आप कैसे देखते हैं? देखें, कोई भी चुनाव तो कहीं पर से लड़ सकता है, मगर राहूल गांधी जी ने वाइनाड से वाटिंग के पहले कह देना चाहिए था, कि मैं दो जगे से लड़ने वाला हूं, यह हाइड करना मेरे इसाब से ठीक नहीं है, लोगतांतिक ब्रुष्टी से, वो भी वो क सकते हैं, पर मुझे ठीक नहीं लगता, वाइनाड की जनता को कहना चाहिए, कि मैं दो जगे से लड़ने वाला हूं, आप आपका फैसला करिएगा, इसमें क्या आपत्ती हो सकते हैं, वाइनाड का चुनाव पैक होने के बाद, जब पूस्ट पोल सर्वे की जानकारी में ख जबाब देंगे? अब बड़े लोग है, मुझे मालूम नहीं है, वगर मैंने सारवजनिक रूप से पूछा है, मुझे लगता है उनको जबाब देना चाहिए. आप उन्हें बड़े लोग कहते हैं, उन्होंने तो कहा कि हम डिबेट करना चाहते हैं, लेकिन बीजेपी कोई मीडिया प्लानिंग उनका अलग देखते हैं आप? मैंने इतना अनालिस करता हूँ, मैं मेरी पार्टी की चिंदा करता हूँ. उन्होंने कई जगा कहा है कि जो इंडिया में जो पद्दती है, जाहे अगनीवीर स्कीम हो या फिर IIT वगेरा, उसमें क्या हो है, उन्हों OBC या फिर दलित परिवार के बच्चे हैं, वो नहीं वो आंसर्स दे सकते हैं. इसमिता जी इनको कुछ जमिनी हकीकत मालूम नहीं है, चाहे स्टेट का कैडर हो, चाहे All India कैडर हो, सब के लिए रिजर्वेशन है, उनका कोटा है, तो बरोबर उनके कोटा के हिसाब से उनकी कोटा के अनुपात में, उनका सिलेक्षन होता है, इनको मालूम पेपर सेटिंग से क्या लें देन है? एसी बच्चा है औलिंगा सर्विस में आता है या स्टेट की सर्विस में एक्जाम निशन देता है तो उसका कोट आता है पिपर सेटिंग से इसका कोई लेंदे नहीं है इनको साइब पित्रोडा साब ने लिख कर भेद दिया है कोई कारा गोला ऐसा कुद था मैंने भी सुना था कुछ तो यहां बोलने लगे हमारे सम्विदार ने रिजर्वेशन दिया हुआ है उनको याद नहीं है साइब वो कहत कि आते ही है वो तो कहते है कोई आता ही नहीं आप ने नकसलवाद की बात कही इंटर्नल झेक्योरिटी का जो ए ज्जर्कन 34 गड़ में जो नकसलवाद पर आपने हमला दिया था कि नकसलवाद खतम करके रखूंगा वो प्रियोरिटी लिस्ट में कहां था आपके जब आप स स्टता से कहना चाहता हूं कि जार्खन, बिहार, तेलंगाना, उरिच्छा, आंध्यपदेश, मध्यपदेश और महराष्ट, चतिसगर्ने, पून तया नक्सलवाद से मुक्त हो जुग है, जार्खन, तेलंगाना और मध्यपदेश के कुछ हिस्से से हैं, जहां 40 साल के बाद अप्रेशन कार्ड बढ़ रहा है, पटवारी की ओफिस खुल रही है, मत डाता सूची फिर से बन रही है, सरकारी स्की मोगा लाब नागरिकों को और ट्राइबल्स को मिल रहा है, 40 साल के बाद बूरा पहाड करकर एक जगह है, जार्खन में, आप जाकर आईए, और हमारी स स्कुरिटी फोर्सिस ने क्यावन दिन तक ऑप्रेशन करकर बूरा पहाड को कम्प्लिटले नक्सलियों से मुक्त करा है, अब 36 गड़ के 3-4 जिलों में ये समस्या बची है, मैं मानता हूं कि अगले 2-3 साल में देश नक्सल समस्या से मुक्त हो जाएगा, और 36 गड़ में भ सरेंडर हुए हैं, 153 एरेश्ट हुए हैं, इतना बड़ा अभियान ये पांच मेने बिलिया है, जो कॉंग्रेस की सरकार्थी तब स्थग हित्ता आ गए थी, और on the contrary, कॉंग्रेस पार्टी ये कह रही है, कि फेक एंकाउंटर हो रहे हैं, मैंने कई इंटर्यू में का है, त कॉंग्रेस पार्टी के साथ साथ ये ही हुआ है, इंटर्नल सेक्योरिटी के बारे में ही पूछूंगी, क्योंकि आप ग्रह मंत्री हैं, बालकोट स्ट्राइक और पुलवामा के ऊपर भी फिर से चर्चा शुरू हो गई है, लोग कह रहे हैं कि पुलवामा में, जैसे स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान का अगर देखते हैं, तो ये लोग इतने छोटे मन के हो गए हैं, कि मोदी जी को इसका यस्त न मिले, इसलिए इसी भ्रहन्ती फिला रहे हैं, कि जैसे कुछ हुआ हैं, मुझे बताई है, स्मिता जी इतने बम दमा के दस साल में हुए, सुन सिरीज ओब ब्लाश्ट जैपूर, मुंबई, एमडाबाद, हैदराबाद, माले गाओं, क्या किया आपने, वी रोग भी नहीं किया, माइनोरिटी वाट बैंक के डर से, नरेंद्र मोदी जी ने घर में घुस कर मरा है, और वो छोड़ दीजे, धारा 370 जाने के बाद, कस्म 33 साल के बाद वहाँ थियेटर सुरू होगी, 33 साल के बाद वहाँ पर ताजिया का जुलूस निकला है, 2 करोड 11 लाग परियटक आये, पत्थरवाजी की एक भी घटना, 23, 24 पूरे साल में नहीं हुई, पूरे जमु कस्मी में, दो दरबार की सिस्टिम बनाए रखी थी, हमन करोड का इंवेस्टमेंट आप कस्मीर में जा रहा है, 33,000 जन प्रतिनिदी, पंच, सरपंच, तहसिल पंचाइज, जिला पंचाइज के चुन करा हैं, और इसके साथ-साथ मैं आपको बताता हूं कि 58,000 करोड की 22 परियोधनाओं को हमने डेवलप्मेंट के काम में पूरा कर कस्मीर के हर घर में गैस पहुचाया है, नल से जल पहुचाया है, हर कस्मीरी को देश में पे तो घरिब को मिलता है, यहां हर कस्मीरी को, 5 लाग तक की स्वास्त की सुइधाये, कस्मीर प्रसाशन और नरेंद्र मोदी जिदेवे हैं, और इसके साथ-साथ हमने कठोर कدم उठ जीर इस घर्षिय पत्रयाव की गटना की एफायर होती है उनको सरकारी नौकरी अब नहीं मिलती है जो टेरिश्टों से रिष्टे रखे उनको सरकारी नौकरी उसे बेदखल किया जा रहा है कठोर कदम हमने उठा है और इसका आद नतिजा है कि जो लोग भारत के समीधान को म और फारुक अब्दाला साब को संग्यान होना चाहिए कि आपके इस आशन में वहां आट परसंट, दस परसंट, तेरा परसंट वोटिंग होती थी, कल चालीस परसंट तक, 36 परसंट तक वोटिंग होई है बहली बार कास्मिरी पंडित 35 प्रत्सत से ज्यादा वोट डाले है जो विस्तापी थे, उनको भी अपना अधिकार वापीस मिला है, और मैं तो जमुकस्मिरी की जनता को कहना चाहता हूँ, जिसको भी चुनना है उसको चिनिये, परन्तु खुल कर मत्दान करिए, यह आपका लोकतांत्रिक अधिकार है, जो भारत के समविदान ने आपको दि आएं, 37% वोटिंग स्रीनगर में, अगर इतना confidence है इंडियन constitution पर, जो वो कहते हैं के हमारा आईन, हमारा हक है, महबूबा मुफती कहती है, लेकिन इंडियन constitution पर confidence है, इसलिए 37% लोग वोटिंग करने आए थे, तो आपकी पार्टी क्यों नहीं लड़ी, वहाँ से, दिखे एक गलत फेहमी फेलाई जा रही थी, कि इसारा development, इसारा अधिकार, भारतिय जनता पार्टी अपने पैर पसारने के लिए कर रही है, हमें स्विकार करते हैं कि अभी हमारा संगठन वहाँ है, स्थिति में नहीं है, मद्बू स्थिति में नहीं है, हम हमारा संगठन बढ़ा मुसलिम मजॉरिटी है, वहाँ पर भी आप जीत के आ सकते हैं, क्या ये एक चैलेंज है? चैलेंज नहीं है, हमारी अपेक्सा है, हमने कस्मीर में 30 साल के बाद सांगती करी है, जन्दा क्यों हमें स्विकार नहीं करेगी? क्या यही कारण है कि पंजाब में भी आप आप इस सब्वाद हुआ था एक जमाने में और सिचुएशन जो है, बॉर्डर स्टेट है, यहां पर भी सेक्योरिटी का मसला उठेगा, खालिस्तान के जो सपोर्टर्स हैं, वो भी देख रहे हैं, यहां के लिए लड़ भी रहे हैं, चुना भी लड़ रहे हैं, खालिस्तान के सप अधिकार कर सकते हैं, उसको अधिकार है, जनता को भी अधिकार है, अपना नुमाहिंदा चुनने का, प्रदान मंतरी जो है, वो गुर्दवारे में जा रहे हैं, पटना साहिब भी गए थे, पहले भी जाते हैं, आप भी जाते हैं गुर्दवारे में, आप सीख वोट को कै असे देखते हैं फंठिक को गुरुद्वारव में जाना रा इसको सिख वोर्ट के साथ कुझत को एक इस तेश की करेंपराओं के लिए इस देस के द्हार्म्न के लिए सिथी किसी ने दिया हुग आप अद्धशम गुरु के जन्मस्तान पर मौदीं जाते हैं तो एक व्यक्ति ने अपने दो सहजादों को दिवाल में जिनदा चुनवा दिया, दो सहीद हो गए, वंसी ही नहीं बचा, वो व्यक्ति को सनमान देना हर भारती का करतव है, किसके लिए उन्होंने बलिदान दिया, अत्याचार के खिलाप लड़ेगो, धर्मान दिता के खिल आप लड़ेगो और उनका सन्मान करना नकेवर मोदी जी मोदी जी ने तो अच्छा ही किया है देश के हर नागरी का करते हुए इसको आप वाट के साथ कुरूपिया में जोगी आप कन्वर्जन की बात करते तो यू सी सी पर आती हूं मैं यू सी सी अभी एजेंडा में है या एक देश एक चुनाव का नियम भी हम लाना चाहते हैं इस पर भी चर्चा होनी चाहिए पर हमारे चुनाव का एहम मुद्धा है कि आने वाले दिनों में हम धर्म विशेश के कानूनों को पर्सनल लौज को नहीं आने पर्सनल लौज तो राहूल गांदी जी वो भी एक सव जो आपने पूछा था कि क्या पर्सनल लौ आने देंगे तो क्या शर्या कानून उससे जोड़ा थो आपने ने तो क्या कौन सा पर्सनल लौ लाना चाहते है शर्या के लाड़ा मुस्लिम पर्सनल लौ तो वो सर्या का ही अंग्रे जी ट्रांसलेशन है जो अंग्रे जो ने क स्मिताव जी, 370 के लिए भी बहुत सारे लोग कहते थे, CA के लिए भी भी बहुत सारे लोग कहते थे, अब यह सब वास्तविक्ता बन चुका है, जनता ही निरे करती है, और इसलिए हम चुनाव के पहले कह रहे हैं, कोई गोपनिया बात नहीं है, पर UCC स्टेट वाइस हो रहा है ना, जैसे, ऐसा जरूरी नहीं है, जैसे CA, दोनों का समान अधिकार है, CA में एक्स्क्लूजिव केंद्र का है, सिविल लो में केंद्र और राज्य दोनों का अधिकार है, मैं वापस उतर प्रदेश में आती हूँ, उतर प्रदेश में ज्याद से ज्यादा नमबर लाना क्या बहुत जरूरी है, कि क्योंकि... देश में हर सीट जितना भारती जनता पार्टी के लिए जरूरी है, क्योंकि मैं मेरी पार्टी का expansion चाहता हूँ, मेरी पार्टी के आइडियोलोजी को पूरा देश स्विकार करें मेरे मन की इच्छा है इसमें क्या पुरा ही है अमिशा जी इलेक्शन इंटर्फियरंस पे मैं सवाल पूछू की क्योंकि बहुत से जो अकबार हैं विदेश के अकबार उन्होंने आर्टिकल लिखे हैं कि अगर बहुत ज्यादा नंबर आते हैं बीजेपी के तो आटोकरसी की तरफ जाएगा और ये एक सीरीज है विदेश के मित्रों ने हमारी इतनी चिंता करने की जरूरत नहीं है हमारा देश इनफ मैच्चुर है हमारे मत्दाता इनफ मैच्चुर है इस देश ने कई सत्ता परिवर्तन कई सत्ता परिवर्तन खून का कत्रा बहाय बगर करें 75 साल में सत्ता हस्तांतरीत करने के लिए कभी यहां रख्त नहीं वहा है, बड़े-बड़े फैसले लिये हमने, हमारे देश की जनता ने और सभी रादनितिक दलों ने इसका सन्मान किया है, और टोकरसी इस देश में आही नहीं सकती, सत्ता का संतुलन हमारे समविधान ने इतने सुंदर तरीके से किया है, कि और टोकरसी आही न रहते हैं कि जहां पर प्रधानमंत्री इस च्रॉंग वहां उनका जो कैबिनेट है वो भी एक मस्कुलर इंटर्नल पॉलिसी और मस्कुलर एक्स्टर्नल पॉलिसी रखता है इसके बावजूद चाइना जो है वो हमारी जमीन ले रहा है पाकिसान आखे रहा है हमारी जमीन भारतिय जनता पार्टी के सासन में एक इंच भी नहीं गई यह गलत बात है गलत नेरेटिव खड़ा कि चाइना ने जरूर ली है वगर जवाला नेरू के समय में ली है कॉंग्रेस के समय में ली है मैं रेकोर्ड पर कहना जाता हूं नरेंद्र-मोधी के साशन में एक हिंच भी जमिन हमारी न ही तीसरे टरम ही टयम में प्रायोरिटी क्या होंगी के क्योंकि अलबेकि भूस्टन पत्र टाय है और मैं मानता हूं कि भारत्यर जनता प्राटि संकलप्त्र के आधार पर चलने बाड़ी पार्टी है और हम हमारे संकल्पत्र को पूरा करेंगे हमने 14-19 के संकल्पत्र के 92 प्रतिसत वादि पूरे किये हैं और मैं जनता को विश्वास दिलाना चाहते हूं ओधी जिने स्वयम जिस संकल्पत्र को भी गोसित किया है 2024 के आम चुनाव के लिए उसको भी हम सत्पतिसत इंप्लिमेंट करेंगे कॉंग्रेस तो कहती है कि आपका संकल्पत्रो आपकी पार्टी ही नहीं पड़ रही है क्योंकि 2024 का जो चुनाव है उसका हीरो कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो है क्योंकि एप्रिल 27 से आप सिर्फ कॉंग्रेस की मैनिफेस्टो के वारे बाते है उसके बादे विवादी समाप्त हो जाएगा वो छुट्टी पे चले जाएंगे मोदी जी सपत लेंगे और सरकार चलने लगे उस पर थैंक यू सो मच आपने वक्त दिया हमसे बात करने हैं आपका धन्यवाद